नारेंद्र मोधी जिन्दाबाद, नारेंद्र मोधी जी को जै शी राम, पूर्णिया की जंता की तरप से जै शी राम, नारेंद्र मोधी जिन्दाबाद, नारेंद्र मोधी जिन्दाबाद, जै शी राम, अब हमारे बीच, हमारे देश के यशश्वी प्रधान मंत्री, युग पुरुष, संतात्मा, जिन्होंने हमारे भारत वर्ष को विश्व गुरु बनाने का कारे किया है, ऐसे यशश्वी प्रधान मंत्री, हम सबों के बीच प्रस्तुत है, उपस्तित है, ये हम सभी पूर्णिया वर्षों के लिए बहुत ही गर्व का विशे है, एक बार हम सभी जोर्दार करतल धोनी के साथ उनका स्वागत करेंगे, जोर्दार ताली होनी चाहिए, भारत माता की जै, नरेंद्रमोदी जिन्दाबाद, भारत माता की, भारत माता की, वन दे, वन दे, अब मैं अगले स्वागत भाषन के लिए नेंडिये प्रत्याशी पूर्णिया श्रीमान संतोस कुश्वार जी से आगरह करती हूँ, कि वो यहाँ पर आए और अपने स्वागत भाषन से माननिये प्रदान मंत्री जी को स्वागत करें। पर चम लहराने वाले मान्ये प्रदान मंत्री नरेंद भाई मोदी जी को आपका मा पूरन देवी की धरती, संत सीरोमनी महर्शी महीं जी महराज की कर्म भूमी आंचलिक कथाकार फनिस्वरनात रेनू की धरती, बोला पास्वान जी की धरती पर आपका हर्दी कभी नंदन करते हैं। आप हमारे, हम आपके अभारी हैं, आप यहां पहुँच कर हमें अपना आशिरवाद देने का काम किया है। इस मंच पे उपस्थेत, शम्मानित मंच, राजशभा सांसत, संजय जाजी, बिहार सरकार के मंत्री परिषत के सदस्य गन, मान्य विधायक गन, नगर परिषत की महापौर, मंच पे बैठे समी सम्मानित जिला अध्यक्ष, और NDA के कारिकरता साथे, आप सबों ने, और अलग-अलग हिस्से से आए हुए, सभी सम्मानित जनता जनारदन, आप सभी मालिक को मेरा पणाम, मेरा नमस्कार, आप सबों ने मुझे दो बार आसिरवाद दे के लोग सभा भेजने का काम, करने का काम किया है, दो हजार पाँच के पहले, यहां की इस्टिती क्या थी, ना बिजली थी, ना सरके थी, किसी चीज़ का अस्टित्व ही नहीं था, सूबे में तो जंगल राज था, लेकिन पूर्णिया में महा जंगल राज था, और उसी जंगल राज के संस्थपक सदस, आज आप सबों के बीच में भेश बदल कर आए हैं, और आपके आँखों में धूल जोकने का प्रियास कर रहा हैं, ये बहरुपिया प्रियासी के समय कितनी बहनों ने बिद्वा हो गई, कितनी मां के कोख हुजर गए, यह, आप सबको पता है, क्या आप चाहेंगे कि फिर से पूर्णिया में ऐसे जंगल राज की वापसी हो, हमारे परतिजवंदी पूछते हैं, कि दस बरसों में मैंने क्या किया, मैं बताता हूँ, कि मेरे संसेदिया छेतर में सुसाचन आया, गुंडा राज समाप्त हुआ, रंगदारी टेक्स बंद हुई, इनिवर्सिटी मेडिकल कालेज, एगरिकल्चर कालेज, जी एनेम और हम लोग तो कलम और किताब बाटने वाले लोग हैं, हम लोग कोई पूरलिया में आर्श गिला के बाटने वाले लोग नहीं हैं, और इतना ही नहीं, पूर्णिया में मेरे कारिकाल में पासपोर्ट ओफिस भी खुला, बिहार माधविक सिक्षा बोट की कालियाले भी के सुधार के लिए खुला, सिक्ष लेन सरक का निर्मान, यहां पे वेवसाही के लिए भाई मुक्तमाता बनाया गया, दरजनों मौल खुली, दरजनों अस्पताल खुले, कई काम ऐसे हुए हैं, यहां पे नामचिन वहनों की, नामचिन जो देश का प्रोड़क्ट है, उस मौका मिला था, तो वो हम बताते हैं, आपने क्या किया, बहुत मुश्किल थे पंदरों बरसों में, पूर्णिया का जो दाग जुला है, उस दाग को फिर से पूर्णिया में नहीं पढ़ने देना है, यह जो अराजक इस्थिती थी, उसको नहीं आने देना है, आपको बता हैं कि आपने पंदरों सालों में क्या किया, आपने पंदरों सालों में तीस से अधिक राजनितिक हत्या करवाने का काम किया, और तीस से अधिक बेवसाईयों को यहां से पलाइन करने के लिए मजबूर किया, यहां के डाक्टरों को पलाइन करने के लिए मजबूर किया, आ एक परत्यासी लाल टेल लेके आया हुआ है उससे भी हम कहेंगे कि हमारी ही पार्टी में थी लेकिन उनको नितीज जी ने जमीन से उठाके बिहार सरकार में मंतरी तक बनाने का काम किया उसके भी पीट में खंजट डालने का काम उन्होंने किया है इसलिए आज प्रधान मंतर जी आज आसिरवाद देने के लिए हैं यह हम सब के लिए गर्व की बात है जो पूर्णिया का एयरपोर्ट का मामला है दो हजार पचीस में तक पूर्णिया का एयरपोर्ट चालू हो जाएगा मानने प्रधान मंतरी जी है तो इस चीज की गारेंटी है और जो विकास के काम इनी सब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आवार. अब मैं पिरान मंत्री मोधी जी से आग्र करती हूँ, जो जिसे सुनने के लिए हम सभी यहां इकट पुर्णिया की पावन धर्ती पर बहुत बहुत स्वागत है एक बार सोर्दार्तारियों से. भारत माता की भारत माता की भारत माता की जय माई पुर्ण देवी बिशहरी माई की जय मैं बक्त प्रहलाद और महर्ची मही बाबा की इस पावन धर्ती को नमन करता हूँ. मौरियस सामराज के रूप में भारत के गवरव को दूर दूर तक फैलाने वाले समराट अशोक की आज जेंती भी है. उनसे प्रिणा लेने वाले बड़ी संख्या में लोग आज भाजपा को अपना आसिरवाद देने आये हैं. एंडिये सरकार की तीछरी पारी को लेकर पहले से भी ज़्यादा उत्सा नजर आ रहा है. आपका ये उत्सा बता रहा है फिर एक मार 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 विक्सित भारत के लिए चार जून, चार जून, साथियों, आज NDA सरकार के लिए वंचित सोसित वर्ग हमारी पहली प्रात्विक्ता है जिसको किसी ने नहीं पूछा, हम उसको पूझ रहे हैं एक समय था जब केंद्र की सरकारें बिहार को पिछडा कहकर पिछा छुडा लेती थी बिहार की सरकारें सिमानचल को पिछडा कहकर के पलडा जाड लेती थी लेकिन हमने सिमानचल और पूर्णिया के पूर्ण विकास को अपना मिशन बनाया है इंडिये सरकार ने सिमानचल के भाग्य को बदलने के लिए आकांची जीला और अब आकांची ब्लोग ऐसी बहुती महत्वा कांची योजना चलाई आज हमारे पूर्णिया ने देश में सबसे बहतर प्रगति करने वाले आकांची जीलो में अपनी जगर बनाई है मैं इसके लिए पूर्णिया के लोगों को बहुत बहुत बदाई देता हूँ साथियों आपका उच्छा अदभूत है ऐसा उच्छा बहुत कम ही देखने को मिलता है लेकिन अगर आपका उच्छा मेरी आवाज पहुंचने ही नहीं देगा तो फिर इस सभा का फाइदा क्या होगा तो मेरी बात वहां बैठे लोग सुन सके इसलिए मेरी आपसे प्रार्थना है कि आपके नारे आपके उच्छा को थोड़ा नीचे करें तो अच्छा होगा करेंगे मेरी बात को मानेंगे पक्का मानेंगे बिहार के लोग इतने बढ़िया है यहां के नवजवान इतने बढ़िया है कि मेरी हर बात को स्विकार करते हैं यह मेरा सवभा क्या है साथियों बिहार और पुर्णिया के पास सामर्थ की कभी कमी नहीं थी हमारे बिहार का किसान भरपूर मक्का उत्वादन करता है बिहार में जूट और मखाने की खेती भी खूब होती है पिछले दस वर्सों में हमने जूट की MSP को बढ़ा कर दो गुना किया है बिहार का 20 प्रतीशत मखाना अकेले पूर्णिया के किसान ही पैदा करते हैं हमने आपके इस सामर्थ को फ्रोचान दिया नतीजा ये हुआ कि आपने मखाना के सीड प्रोडक्शन को करीब दो गुना कर दिया आज एंडिये सरकार मखाने को सूपर फूड के रुप में प्रमोड कर रही है मोटे अनाज यानि स्री अन्न की तो मोदी ने पूरी दुनिया में मार्केटिंग की है आपने जी ट्वेंटी में देखा होगा मोदी ने दुनिया के बड़े बड़े राध्पती प्रदान मंत्री को स्री अन्न मोटा अनाज खिलाया कहा कि हमारे छोटे किसानों की मेहनत है इसमें अम मोटा अनाज गरीब का खाना नहीं अमीरों का खाना बन रहा है इसका फाइदा सीधे हमारे किसानों तक पहुंच रहा है मक्के को भी मुनाफे की फसल मनाने के लिए हमारी सरकार ने MSP पर खरीद बढ़ाई और अब तो मक्के से एथनल भी बनाया जा रहा है देश का पहला पूरे भारत का पहला ग्रीन फिल्ड एथनल प्लांट पूर्णिया में लगाया गया है हमारे नितिश जी ने ही इसका उद्गाटन किया था साथियों क्रिशी और उद्गोग के इन अवसरों को गती देने के लिए पूर्णिया में रेल और रोड के इंफ्रासेक्टर को भी आधुनिक बनाया जा रहा है कुछ समय पहले ही मैंने कटिहार जोगवानी रेल सेक्शन के विद्ध्यूती करन लोकारपन किया था हमारी सरकार सिमानचल में अच्छी सडकों का निर्मान भी करवा रही है और अब तो वो दिन धूर नहीं जब पूर्णिया में हवाई जहाज भी उतरेगी हमारी सरकार सिमानचल में बंदे भारत नमो भारत जैसी ट्रेनों के जरिये कनेक्टिविटी बढ़ाने और बहतर स्वास्पस्विदाओं के लिए भी काम करेंगी साथियों मोदी के लिए आपके सपने ही मोदी का संकल्प है इसलिए गाव गरीब दलीट बंचीट दसकों से जिन समस्याओं से जूज रहे थे मोदी ने दस साल में उनका समाधान दिया है देश के पचीश करोड गरीबी से बहार तब आये जब हमने दिन रात उनके लिए मेहनत की देश के चार करोड गरीबों को पी एम आवा तब मिला जब आपने मोदी को सेवा करने का आशिरवाद दिया देश के पचास करोड से ज़्यादा दलीतों वंचीतों गरीबों का बैंक में खाता तब खुला जब आपने मोदी को आशिवाद दे करके सेवा करने का मोका दिया करोडों माताओं बैनों को चूले के दुए से मुक्तितम मिली जब मोदी ने उजवला सिलिंडर दे कर उनकी सूध ली देश के ग्यारा करोड परिवारों तक पहली बार पाइप से पानी तब पहुचा जब मोदी ने हर गर जल को अपना मिशन बनाया आज ग्यारा करोड छोटे किसानों के खातों में किसान सम्मान निजी भी एंडिये सरकार ही भेज रही है इन योजनाओं का बहुत बड़ा लाप हमारे तत्मा समाच महलदार समाच और रशीदेव समाच के मेरे परिजनों को भी हुआ है लेकिन साथियों मोदी इतने से संतूस्ट नहीं है जो काम हुआ है न वो तो ट्रेलर है ट्रेलर अभी हमें पूर्णिया को, सीमान्चल को, बिहार को और पूरे हिंदुस्तान को बहुत आगे लेकर जाना है कई बार लोग बूतते हैं कि मोदी के लिए समाच के आखरी पाइदान पर खड़ा व्यक्ति हमारा दलीत, पिछरा, आदिवासी ये इतनी प्रात्विक्ता क्यों है ये समाच मोदी की प्रात्विक्ता इसलिए है क्योंकि यही समाच सबसे जादा गरीबी से प्रभावित है और मोदी गरीबी से ही निकल कर आपके बीच आया है मोदी के उपर अपने इस समाच का बाबा साब का और उनके सम्विधान का बहुत बड़ा कर्ज है इसलिए हमारी सरकार ने सम्विधान को एक स्रद्धा का स्थान मिले सम्विधान को आस्था का स्थान मिले सम्विधान के प्रती देश का प्रत्यक व्यक्ति समर्पित हो सम्विधान की भावना को हर देश वासी तक पहुताने के लिए लगातार काम किया है हमारी ही सरकार ने देश में सम्विधान दिवस मनाने की शुरुवात की आज बाबा साब के सम्विधान को सेलिब्रेट करने के लिए बच्चों के स्कूलों से लेकर सुप्रिम कौट और संसत्तक में कारिकम किये जाते हैं और ये वर्ष तो बहुत विशेथ हैं इस साल सम्विधान के 75 वर्ष की शुरुवात हो रही है जैसे हमने आजादी के 75 वर्ष पर आजादी का अमरुत महुत्सों मनाया इसी तरह इस वर्ष हमें सम्विधान के 75 वर्ष का पर्वम मनाना है हमने तै किया है हम देश के कौने कौने में बाबा साब के सम्विधान की भावना को लेकर जाएंगे देश की युवाप्वीडी को देश की गवरवसाली सम्विधान के निर्मान की प्रक्डिया उसके अध्याएं उसका महत्व बताएंगे लेकिन दूसरी तरफ वो लोग हैं जिनोंने आपातकाल में सम्विधान को रद करने सम्विधान को बंदग बनाने और सम्विधान को तोड़ने मरोडने का काम किया था हमें याद रखना है जो लोग सत्तावर सरकार को एक परिवार की मुठ़्ी में रखना चाहते हैं सम्विधान उनकी आँखों में हमेशा खटकता है इसलिए अब ये लोग सम्विधान एक व्यवस्ता से हुए चुनाव के नतीजों को अस्विकार करने की दमकी देने लगे हैं लेकिन इनके मनसुबे कामियाब नहो सम्विधान दलीत पिछडा आदिवासी की ताकत बना रहे इसके लिए हमें एक जूट होकर साथ खड़े रहना है साथियों अगले पांच वर्सों के कामकायद के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है इस संकल्प पत्र में मोदी ने गारंटी दी है देश के सभी जरुवत बंदों को आगे भी फ्री राशन मुप्त राशन मिलता रहेगा मोदी ने गारंटी दी है गरीब बलीब बंचित के कल्यान से जुड़ी योजनाओं को हम हर जरुरत मन तक लेकर जाएंगे हमारी सरकार तीन करोड नए पक्के घर बनाएगी देश में सत्तर साल से अधिक उम्रके सभी बुजुर्गों को मुप्त इलाज की जिम्मेदारी भी सरकार उठाएगी आप अपने परिवार में अपने बुजुर्गों को कह दीजिये अब वो बिमारी को छुपाएं नहीं अगर कोई तकलीब है तो मोदी बैठा है ये मोदी की गारंटी है साथियों पिछले दस वर्सों में NDA सरकार ने वो काम किये हैं जिने पहले असंभव माने जाते से आज हर कोई कह रहा है बड़े कामों का दम सिरफ बाजपा के पास है NDA के पास है आपको याद होगा पहले अडोस पडोस के देश यहां हमला करके चले जाते थे सीमा पर हमारे जवानों की आए दिन सहादत होती थी आप लोगों को दुख के साथ ही गुस्षा भी आता था आपका मन करता था ना कि इने घर में गुस कर मारो मोदी ने आपकी इच्छा का पालन किया और इसका नतीजा क्या हुआ जो देश हमें आँखे दिखाता था वो कटोरा लेकर ये भटक रहा है साथियों दसकों से देश में लोग मांग कर रहे थे कि कश्वीर में अलग जंडा अलग सम्विदान नहीं चलना चाहिए जो लोग दिन रात सम्विदान के नाम पर हमको गालिया देते हैं न इतने दसकों तक उन्होंने राज किया आजादी के बाद उनके हाथ में सत्ता आई अब तक आई लेकिन उनमें हिम्मत नहीं थी कि बाबा साब आम बेड करके सम्विदान को जंडा कर पाएं बाबा साब का सम्विदान वहां लागू नहीं होता था ये मोदी है जो सम्विदान को समर्पित है आज जम्मू कश्मीर में भी आन बान शान के साथ हमारा सम्विदान लागू हो गया कश्मीर से आपकी इच्छा थी तीन सो सत्तर हट नी चाहिए तो ये गमंड या गडबंदन वाले क्या कहते थे ये कहते थे कि तिन सो सत्तर हटी तो कश्मीर में आग लग जाएगी आज आर्टिकल 370 का दो एंड हो चुका है अगर कश्मीर में नहीं भारत को बाटने वालों के मन्सूबों में जलन हो रही है आग लगी है साथियों कल राम नवमी का पवित्र त्योहार भी है ये लोग राम मंदिर के लिए भी यही कहते थे बोलते थे कि राम मंदिर बना तो देश में आग लग जाएगी आज हमारा राम मंदिर पूरी दुनिया में भारत का गवरव बढ़ा रहा है अब कुंठा में गिरे ये कॉंग्रेस के लोग गमंडिया गडबंदन के लोग राम मंदिर का अपमान कर रहे हैं गमंडिया गडबंदन ने तो सनातन को मिटाने की कसम खा रखी है 26 अप्रिल को आपका वोट इन्हें बताएगा कि सनातन मिटता है या ये लोग रहते हैं साथियों हमारा सिमान्चल बिहार का एक संवेजन सिल इलाका है वोट बैंक की राजनी निकरने वालों ने पूर्णिया और सिमान्चल को अवेद गुश्पेट का ठिकाना बना कर यहां की सुरक्षा को दाउं पर लगाया है इसका सिकार हमारे दलीत वंचीत पिछडे और गरीब को होना पड़ा है हमारे दलीत भाईयों के गरों तक को जलाया गया था लेकिन मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ देश की सुरक्षा से खिलवाड करने वाला हर तत्वर सरकार की नजर में है चार जुन का परड़ाम इसी सिमान चल की सुरक्षा स्ताय करेगा और जो लोग राजनितिक फायदे के लिए C.A. का विरोध कर रहे हैं वो भी एक बात जरूर जान ले ये मोदी है ये न डरने वाला है और ना ही जुकने वाला है साथियों आपने वो दौर भी देखा है जब बिहार में जंगल राज था उस समय बिहार के इस इलाके में महा जंगल राज हुआ करता था हिंसा, अराजकता, अफरान और प्रस्टाचार का यहां उद्योग चलता था नितिश जी के नेत्रत्व में हमने बहुत मुश्किल से उस दौर को बदला है लेकिन आज एक बार फिर जंगल राज और महा जंगल राज वाले लोग उस दौर की बापस ही चाहते हैं इनका एक ही एजंडा है ब्रस्टाचार और लूट हमारे पूर्णिया में कहते हैं न हर बहाए से खर खाये बक्री खाये अचार भाव ये महनत गरीब जंता करें और मलाई ये आरजेडी वाले लूटें मोदी के रहते ये मुम्किन नहीं है इसलिए सब ब्रस्टाचारी के लूट के ठिकाने बचाने के लिए वो अब एक हो रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ ये कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ मैं आपको एक गारंटी देता हूँ अगले पांच साल ब्रस्टाचार के खिलाब और बड़ी कारवाईयों के पांच साल मान के चलिए साथियों पुर्णिया से एंडिये उमिद्वार श्री संतोष कुमार्धी और कटिहार से दुलाल चंद्रक गोश्वामी जी ये हमारे प्रत्यासी है 26 अप्रिल को आपको इसी उत्सा के साथ इने बोट करना है पुर्णिया और कटियार से जीत का रिकॉर्ड बनाना चाहिए बनाओगे गर गर जाओगे पॉलिंग बुठ जीतोगे पॉलिंग बुठ जितना है जीतोगे अच्छा मेरा एक और काम करोगे करोगे क्या ये मेरा काम है करोगे देखिए यहां से जाने के बाद गर गर जाईए और जाकर के सबसो कहिए कि हमारे मोदी जी आये थे उन्होंने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे देखिए मेरा प्रणाम पहुचेगा तो सभी परिवार के लोग मुझे आशिदवाद देंगे और जब परिवार के बुजुर्गों का आशिदवाद मिलता है न तो नई उर्जा मिलती है नई शक्ती मिलती है और मैं उसके लिए दोड़ता रहूँगा आपके लिए दोड़ता रहूँगा और पहले ही मैंने कहा था मेरा पलपल आपके नाम मेरा पलपल देश के नाम और इसने लिए मेरा संकल्प है 24 by 7 24 by 7 for 2047 विक्षीद भारत के संकल्प को पुरा करने के लिए 24 by 7 हर पल आपका मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद आरेंड्र मोधी जिनापाद नारेंड्र मोधी जिनापाद भारत यह जंता प्रटीज ऑन्यवाद यह गत्पंद्द जिनापाद जै शी रहाम जै शी रहाम सवा समात हो गई है हमारे माननिय परधार मंतरी जी अगले गंतव के तरफ बढ़ रहा है मैं इस मंत से यहां उपस्थित हमारे जंतादर्ज अर्दन जो फुर्निया के पावन धर्ती पे अपने परधार मंतरी जी का स्वागत करें